कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद खाना चाहिए या नहीं? आज शास्त्र के अनुसार जो पौराणिक कथा है उस कथा को बताएँगे, सुनाएँगे। हिंदू धर्म में देवी देवताओं का प्रसाद ग्रहण करना शुभ माना गया है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि भगवान शिव के प्रतीक शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद निषेध माना गया है। शिव पुराण के अनुसार प्रसाद सभी प्रकार के पापों को नष्ट करता है, लेकिन भगवान शिव के शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद खाने की मनाही है। शिवलिंग पर चढ़ाए गए प्रसाद को ग्रहण करने की मनाही है। एक पौराणिक कथा के अनुसार एक बार भगवान शिव के मुंह से चंडेश्वर नामक गण प्रकट हुआ। शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद भूत प्रेतों के मुखिया चंडेश्वर का अंश माना जाता है। ऐसे में शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद भूत प्रेतों का अंश माना गया है। मान्यता है कि जो शिवलिंग पत्थर, मिट्टी या चीनी मिट्टी का बना होता है, उन पर चढ़ाया गया प्रसाद नहीं खाना चाहिए। इन शिवलिंग पर चढ़े प्रसाद को जल में प्रवाहित खत्म कर देना चाहिए। और धातु से बने शिवलिंग वो पारद के शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद चंडेश्वर का अंश नहीं माना गया है, यह महादेव का अंश माना गया है, इसलिए इसे ग्रहण करने में दोष नहीं लगता। शिवलिंग के साथ शालिग्राम होने पर भी दोष समाप्त हो जाते हैं। तो बोलिए हर हर महादेव, जय शिव शंभो।